किसान भाइयों नमस्कार, स्वागत है आपका हमारे YouTube channel Dhakad agriculture में। किसान भाइयों, इस वीडियो में हम बात करेंगे कि प्याज की फसल में N P K zero zero पचास यानी कि पोटास का स्प्रे कब किया जाता है और पोटास का स्प्रे करने से प्याज की फसल में क्या फ़ायदा होता है। अधिकतर किसान भाई N P K zero zero पचास के बारे में जानते हैं, यानी कि जो किसान भाई हर साल N P K zero zero पचास का स्प्रे अपनी प्याज की फसल में करते हैं उनको तो पता है कि N P K zero zero पचास क्या चीज़ है, इसका क्या रिजल्ट मिलता है और वो हर साल अपनी प्याज की फसल में N P K zero zero पचास का स्प्रे ज़रूर करते हैं। उसके बिना प्याज की पैदावार अधूरी ही रहती है। अब जो किसान भाई इसके बारे में नहीं जानते हैं और जिनको भी अच्छी तरीके से जानकारी नहीं है, उन किसान भाइयों से मेरा निवेदन रहेगा कि आप अपनी प्याज की फसल से अगर अच्छी पैदावार लेना चाहते हैं तो यह वीडियो आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा इम्पोर्टेंट होने वाला है। तो आप लोगों से निवेदन रहेगा कि इस वीडियो को आप लोग ज़रूर देखें और शुरुआत से लेकर लास्ट तक पूरा ज़रूर देखिएगा। और अगर आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को भी नीचे दिए लाल अक्षरों के सब्सक्राइब बटन को दबाकर चैनल को फटाफट से सब्सक्राइब कर लीजिएगा और उसके पास में एक घंटे के निशान को भी ज़रूर दबा दीजिएगा। किसान भाइयों, बात करते हैं N P K zero zero पचास के बारे में। तो N P K zero zero पचास एक पानी में घुलनशील खाद है जिसका स्प्रे किया जाता है, यानी कि इसको हम स्प्रे भी कर सकते हैं और ज़मीन में भी चला सकते हैं। किसान भाइयों, इसका रिजल्ट स्प्रे करने से अच्छा मिलता है। तो इस वीडियो में हम बात करेंगे कि इसका स्प्रे कब कर सकते हैं। परंतु सबसे पहले बात करें कि N P K zero zero पचास में कौन-कौन से सूक्ष्म पोषक तत्व रहते हैं। तो N P K zero zero पचास में पचास प्रतिशत पोटास और सत्रह पॉइंट पाँच परसेंट सल्फर पाया जाता है, जो कि किसान भाइयों हर एक फसल के लिए काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। अब हम बात करते हैं कि प्याज की फसल में N P K zero zero पचास का कब स्प्रे किया जाता है। तो किसान भाइयों, सभी प्रकार के सूक्ष्म पोषक तत्व देने की भी एक सीमा रहती है, एक म्याद रहती है। जब पौधा उस चीज़ के लायक हो जाता है तो ही हमें वो चीज़ पौधे में देनी चाहिए, उससे पहले हमें नहीं देना चाहिए। समय से पहले हमें कोई चीज़ नहीं डालनी चाहिए। तो जैसे कि अगर आपकी प्याज की फसल सत्तर दिन के ऊपर हो चुकी है तो आप उसके बाद में N P K zero zero पचास का स्प्रे कर सकते हैं। N P K zero zero पचास का स्प्रे करने से फ़ायदा यह होगा कि उसमें मौजूद पोटास और सल्फ़र आपके प्याज में बनने वाले कंद को काफ़ी ज़्यादा बड़ा आकार देंगे और उस कंद को एक अलग की प्रकार की शाइनिंग देंगे, जिससे कंद का आकार भी बढ़ेगा और उसका वजन भी बढ़ेगा, जिससे पैदावार अच्छी निकलेगी। और किसान भाइयों, हंड्रेड परसेंट गारंटी के साथ मैं कहता हूं कि आपकी प्याज की फसल में इसका रिजल्ट देखने को ज़रूर मिलेगा। किसान भाइयों, इस प्रकार से N P K zero zero पचास के फ़ायदे होते हैं।
और सत्तर दिन के पार में जब आपकी प्याज की फसल होती है तो उस टाइम उस टाइम पर आप इसका स्प्रे आसानी से कर सकते हैं। इसकी मात्रा की बात करें तो सत्तर दिन के बाद में आपको एक किलोग्राम प्रति एकड़ के हिसाब से स्प्रे करना है, यानी कि एक किलोग्राम का जो पैकिंग आता है मार्केट में लगभग डेढ़ सौ से दो सौ रुपये के आसपास उसकी रेट रहती है। तो आप एक किलो प्रति एकड़ के हिसाब से गोल बनाकर स्प्रे कर सकते हैं। तो इस प्रकार से आप सत्तर दिन के बाद में NPK ज़ीरो ज़ीरो पचास का स्प्रे करके काफ़ी अच्छा उत्पादन अपनी प्याज फसल से ले सकते हैं। तो किसान भाइयों, आपको ये वीडियो कैसा लगा कमेंट करके ज़रूर बताइए, और अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक भी सब्सक्राइब नहीं किया है तो जल्दी से सब्सक्राइब भी कर दीजिए। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। जय जवान जय किसान।